ये सवाल जो है ये भी बहुत सरल सवाल है, बस समझने की देर है थोड़ी सी। देखिए क्या कह रहा है, एक तुर्की टोपी शंकु छिन्नक के आकार की है। चित्र देखिए, ये तो चित्र बना हुआ है, शंकु छिन्नक, ये देखो इधर है, छिन्नक मतलब छेद सा टाइप का मान लो, यानी कटा हुआ। यदि इसके खुले सिरे की त्रिज्या दस सेमी है, खुला सिरा ये होता है, इधर से टोपी पहनी जाती है, ये दस सेमी हो गई त्रिज्या यानी आधी दस सेंटीमीटर। और कह रहा ऊपरी सिरे की त्रिज्या चार सेंटीमीटर है, यानी इसकी आधी चार सेंटीमीटर है, ठीक है। और टोपी की तिर्यक ऊंचाई, तिर्यक को देखो एक तिरछी ऊंच-, सीधी ऊंचाई होती है, ये, ये होती है ऊर्ध्वाधर ऊंचाई, और ये तिरछी ऊंचाई होती है, ये होती है तिर्यक ऊंचाई। ये क्या है, पंद्रह सेंटीमीटर, ठीक है, ये हो गया। अब है तो इसको बनाने में पदार्थ यानी जो जिससे बनाए वो पदार्थ का पूरा क्षेत्रफल ज्ञात करवा रहा है। तो देखिएगा दिया है सवाल बहुत सरल है, देखिएगा कैसे लगाते हैं इसको हम। दिया है, क्या दिया हुआ है कि एक तुर्की टोपी, हम्म, किसके हिसाब से है, शंकु, शंकु के छिन्नक, छिन्नक के आकार की है, छिन्नक के आकार की है, ठीक है। बस अब क्या कर लेंगे कि टोपी की तिरछी ऊंचाई यानी कि टोपी की कैसी ऊंचाई, तिर्यक, तिर्यक ऊंचाई या इसको तिरछी ऊंचाई भी बोलते हैं। इसको लिखते हैं एल से। कितनी है, पंद्रह, पंद्रह सेंटीमीटर, ठीक है। खुले सिरे की त्रिज्या, खुले सिरे की त्रिज्या किसकी, टोपी की है ना, इसलिए खुले सिरे की त्रिज्या आर वन, आर वन चाहे छोटा वाला आर मान लो, जब ये आर वन are to मान है, आर वन बराबर दस सेंटीमीटर, या बड़ा छोटा आर मानते तो फिर आर वन आर टू की जरूरत नहीं थी। बंद खुला सिरा हो गया दस सेंटीमीटर, ऊपरी सिरा, अब ऊपरी सिरा लिखे तो ऊपरी सिरा, ऊपरी सिरे की त्रिज्या, ये वाला ऊपरी सिरे यानी आर टू बराबर चार सेंटीमीटर। इतना समझ आया? अरे इसमें था भी क्या, ये तो समझ में आ ही गया होगा आपको, ठीक है, इतना समझ आया, ओके। अब हमको निकालना है कि टोपी में प्रयुक्त पदार्थ की मात्रा। तो सीधे देखो, इसके दो तरीके हैं। एक तरीका ये है कि टोपी का वक्र पृष्ठ निकाल लो और फिर ये जो ऊपर से बंद होता है, ये ये तो कपड़ा लगा हुआ है, यहाँ पे कपड़ा नहीं लगा क्योंकि यहाँ पे सर लगाया जाता ना तो यहाँ पे खुला होता है ये, और यहाँ पर ये कपड़ा यहाँ पर बंद होता है, लगा होता है, तो ये चाहिए है यहाँ पे बंद सिरे का क्षेत्रफल निकालना होगा। और इन दोनों को ये और ये कपड़ा जुड़ा है ना, तो ये कपड़ा जुड़ा है तो इन दोनों को जोड़ना है, यानी वक्र पृष्ठ और कपड़ा जोड़ना है। ये अलग अलग निकाल के जोड़ लो चाहे एक साथ जोड़ो, तो हम एक साथ जोड़ लेंगे। तो टोपी में प्रयुक्त कपड़े यानी पदार्थ, क्या पता कपड़ा है, पदार्थ का क्षेत्रफल, ये जो क्षेत्रफल क्या होगा, बराबर टोपी का वक्र पृष्ठ, टोपी का वक्र पृष्ठ प्लस ऊपर चार सेमी था, चार सेमी वाला ये ऊपरी सिरे, ऊपरी सिरे का क्षेत्रफल। ऊपरी सिरे मैंने समझा दिया, ये वाला सिरा है, आप चाहें इसको बंद सिरा बोल सकते हो, लेकिन जब सवाल में ऊपरी सिरा कहा है तो उसको हम ऊपरी सिरा कहेंगे। अब टोपी का वक्र पृष्ठ है, इसका सूत्र आप क्या लगाओगे, pi R one plus R two और एल होता है, प्लस ऊपरी सिरे का वक्र पृष्ठ, सॉरी क्षेत्रफल, क्षेत्रफल देखो पाई आर स्क्वायर होता है, क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, लेकिन ये आर कौन सा है, ये चार वाला यानी ऊपर वाला, ऊपर वाला को आर टू माना है, ये हो गया। अब इसमें क्या करते हैं, हम सीधे सीधे मान रखना चालू कर देते हैं और जैसे मान रख देंगे हमारा उत्तर आना शुरू हो जाएगा। तो क्या करना चाहिए, पाई, पाई का मान रखते हैं या नहीं रखते हैं, पहले ऐसे करते हैं, पाई का मान इकट्ठा रखेंगे। तो पाई आर वन हमारा दस है, आर टू हमारा चार है, कोष्टक बंद, एल हमारा पंद्रह है, प्लस पाई आर टू हमारा चार है और चार का स्क्वायर बराबर। अब देखिएगा ध्यान से, पाई ऐसे ही दस और चार कितना हो गया चौदह और गुणा में ये पंद्रह प्लस ये पाई ऐसे ही और गुणा में चार चक्कू सोलह। अब इसकी इसकी गुणा हो जाएगी पाई और चाहें हम्म, पाई ठीक है, पाई और गुणा में इनकी इनकी गुणा कर लो तो पंद्रह चक्कू कितना होता है साठ का जीरो हासिल छः, तो पंद्रह इक्कन पंद्रह और पंद्रह और छः कितना हो गया इक्कीस, दो सौ दस प्लस पाई गुणे सोलह। अब हिंदी भाषा में अगर लिखना चाहो एक लाइन बढ़ा लो या यहीं पर आप लोग सही कर लेना, यानी यहाँ पर ये दो सौ दस पाई है और ये सोलह पाई है, तो ये बराबर में हो जाएगा सोलह और दस छब्बीस, तो दो सौ छब्बीस पाई। अब इस पाई का चाहो तो हम लोग मान रख सकते हैं, अगर पाई का मान रख लेते हैं तो बताइए तो पाई का मान क्या होता है, किसी को पता है? मुझे तो पता नहीं है क्या होता है, लेकिन चलो कोशिश करते हैं, शायद पाई का मान मालूम पड़ जाए मुझे। तो दो दो छः गुणे पाई का मान होता है बाईस बटे सात। अब पाई का मान होता है बाईस बटे सात। अब अब देखिएगा जब बाईस और छब्बीस के हम लोग गुणा करेंगे तो हमारा उत्तर आएगा, कितना आएगा देखिएगा, इसका हमने गुणा करके देख लिया है, तो उत्तर आएगा चार हजार नौ सौ बहत्तर और ये सात बटे में ही रहेगा। अब बस ये सात जो बटे रहेगा यानी कि आंसर या तो सही में निकाल दो या पॉइंट निकाल दो, तो सही में निकाल देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि सात का अक्सर आंसर सही में ही आता है। देखते हैं पूरा पूरा कटता नहीं कटता है, तो सात सते उनचास, तो सात हो गया और ये उनचास चला गया यहाँ तक। अब सात बचा, सात इक्कन सात, अब ये सात चला गया, यहाँ बचा दो, दो में सात का पढ़ा जाएगा नहीं तो ना जाने का जीरो। अब यहाँ बचा ऊपर दो और नीचे बचा सात, और बस यही आ गया टोपी बनाने में प्रयुक्त कपड़ा हमारा यही आ गया। तो इसको हम लिख सकते हैं, लेकिन ये क्षेत्रफल है तो सेंटीमीटर स्क्वायर लिख दो या वर्ग सेंटीमीटर लिख दो। अतः टोपी बनाने में प्रयुक्त पदार्थ का क्षेत्रफल बराबर सात सौ दस सही दो बटे सात सेंटीमीटर स्क्वायर इतना आया है। तो कैसा लगा सवाल? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट करें। फिर मिलते हैं अगले।